बचपन में हमने कई मुस्लिम कवियों की कविताएं पढ़ी हैं जो राम या कृष्ण के भक्त थे। इन कवियों को पढ़कर हम अपनी धार्मिक एकता पर गर्व करते थे। आज के वीडियो में हम ऐसे कवियों की बात करने वाले हैं। इस पर बात करने की वजह है Dehradun की एक महिला जिसने समाज में जहर बोने का ठेका उठा रखा है। इस महिला और इसके शागिर्दों ने राम की फोटो इसलिए फाड़ डाली कि वह एक मुस्लिम दुकान में लगी थी। इस महिला के कारनामों पर बात करेंगे। ram mandir का मसला लगातार गर्म हो रहा है, जाहिर है एक नजर इस पर भी। दोस्तों, जीवन यापन संबंधी संकटों के बीच में जनता के मुद्दों को आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं। आप वीडियो बीच में छोड़ देते हैं तो मेरी मेहनत बेकार चली जाती है। वीडियो आखिर तक देखकर लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं। जन सरोकारों की पत्रकारिता को आगे बढ़ाने के लिए आपके सहयोग की जरूरत है। डिटेल डिस्क्रिप्शन में है। नमस्कार, आप देख रहे हैं baat bolegi। मेरा नाम है त्रिलोचन भट्ट और मैं करता हूं जन सरोकारों की बात। राधा सेमवाल या राधा धोनी नाम की एक महिला हैं। समाज में जहर फैलाने का लगता है इन्होंने ठेका उठा रखा है। कभी ये किसी मजार को तोड़ते हुए वीडियो बनाती नजर आती हैं तो कभी एक समुदाय के सब्जी बेचने वालों के आधार कार्ड चेक करती दिखाई देती हैं। इन महिला को अच्छी तरह पता होगा कि उत्तराखंड में ज्यादातर मजारें किसी मुस्लिम ने नहीं बल्कि हिंदुओं ने ही बनाई हैं, लेकिन मजार के नाम पर जहर बोना आसान हो जाता है, इसलिए ये ऐसा करती हैं। सड़क पर किसी का आधार कार्ड चेक करने का अधिकार इन्हें किसने दिया, इस बात का जवाब न इनके पास है न इनके समर्थकों के पास। पिछले दिनों radha senwal doni ने अपने समर्थकों के साथ एक दुकान पर जाकर जमकर हंगामा कर दिया। हंगामे की वजह थी एक मुस्लिम की दुकान पर राम की तस्वीर लगी होना और दुकान का हिंदू नाम होना। दरअसल यह दुकान किसी हिंदू ने मुस्लिम व्यक्ति को चलाने के लिए दी थी, इस शर्त पर कि दुकान का नाम और लुक न बदले। पर राधा धोनी को तो जहर बोने का बहाना चाहिए, सो पहुंच गई दुकान पर अपने गुर्गों के साथ, जमकर हंगामा मचाया और राम की तस्वीर भी कथित रूप से फाड़ दी गई। Dehradun पुलिस का आभार कि इस महिला और इसके गुर्गों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। मैं राधा धोनी नाम की इन महिला और उनके समर्थकों से एक सवाल पूछना चाहता हूं। यदि किसी मुस्लिम की दुकान पर राम की फोटो लगाना गलत है और इस गलत को फोटो फाड़कर आपने सुधार भी लिया है, तो आप उन मुस्लिम कवियों का क्या करेंगे जिन्होंने राम या कृष्ण की भक्ति में कविताएं लिखी हैं? और हमने बचपन में ऐसी कविताएं खूब पढ़ी हैं। जरा सैयद इब्राहिम को याद कीजिए जो raskhan के नाम से कृष्ण भक्ति की कविताएं लिखते थे। मानुष हो तो वही raskhan बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन।
राधा धोनी और उनके जैसे लोग abdul rahim khan-i-khanan का क्या करेंगे, जो लिखते हैं मोहन छवि नैनन बसी पर छवि कहाँ समाए, रहीमन भरी सराय लखी आप पथिक फिर जाए। यानी कि कवि की आंखों में मोहन कृष्ण की छवि बसी हुई है, किसी दूसरी की छवि के लिए वहां जगह ही नहीं है। अमीर खुसरो भी तो मुसलमान थे, जिनके एक गीत ने इतिहास रच लिया, छाप तिलक सब छीन ली रे मोसे नैना मिलाई के। राधा धोनी और उनके जैसे लोगों के लिए एक और मुस्लिम कवयित्री का नाम यहां बताना चाहता हूं, जिनका समर्पण कृष्ण के प्रति मीरा के जैसा था। यह बात अलग है कि उन्हें पाठ्यक्रम में स्थान नहीं मिल पाया। नाम था taj bibi, सम्राट अकबर की पत्नी थी। लिखती हैं, नंद जू का प्यारा जिन कंस को पछारा, वह वृंदावन वारा कृष्ण साहेब हमारा है। ये कुछ उदाहरण हैं जो radha senwal doni जैसे लोगों के लिए खास तौर पर हैं। उनसे मेरा सवाल है कि मुस्लिम की दुकान पर राम की तस्वीर होने से आपका धर्म खतरे में पड़ गया है, तो जो मुस्लिम कवियों ने राम कृष्ण की भक्ति में इतना सब कुछ लिखा, इससे तो धर्म को अब तक खत्म ही हो जाना चाहिए था। सुनिए हिंदुओं की ठेकेदार राधा सेमवाल, इससे हिंदू धर्म कमजोर नहीं हुआ और ज्यादा मजबूत हुआ है। हिंदू धर्म की मान्यता ज्यादा बढ़ी है, कम नहीं हुई। दरअसल आप जैसे लोगों को अपने दिमाग में भरी नफरत को बाहर निकालने की जरूरत है। दोस्तों, मैंने शुरू में कहा था कि ram mandir के कुछ पहलुओं पर भी इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा और आप छोड़कर चले जाएंगे, इसलिए इस मसले पर अगले वीडियो में अपनी बात रखूंगा। फिलहाल एक वीडियो क्लिप यहां लगा रहा हूं। वीडियो मुझे सोशल मीडिया पर मिला है, आप इसे देखिए और बताइए कि क्या यह सब उचित है, क्या हमारा संविधान इसकी इजाजत देता है।
अंकित, दयाबाई, जेनी, अर्पण, दशरथ, इंद्रजीत, कमलेश, हरेश, रौनक, नैतिक, अश्विन, रुद्र, दिलीप, अल्पेश, आलिया, डिम्पल, रीना, किंजल, रंजन, तृषा, सीता।
जय sri ram, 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 जय sri ram.
तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपने वीडियो अंत तक देखा, आपका आभार। यदि अभी तक आपने लाइक का बटन नहीं दबाया है तो दबा दीजिए। अंत में एक बात जरूर कहूंगा, धर्म और आस्था हमारा निजी मामला है। दूसरे के धर्म को छोटा बताना धर्म की मर्यादा का उल्लंघन है। आस्था का सार्वजनिक प्रदर्शन किसी भी हालत में उचित नहीं ठहराया जा सकता। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।